दोस्तों some basic terms of English grammar के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों, ताकि आप इस वीडियो को पूरा अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों हम लोग अब तक बेसिक ग्रामर्स के पार्ट को लेक्चर में कवर कर रहे हैं। इसके अलावा हम लोग नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, आर्टिकल्स इस सारे को हमने कवर किया है। S C Gupta English grammar करके एक Playlist बना है, वहाँ पर आप जाइए देखिए, और मैंने इस ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी Playlist डाल दिया है। दोस्तों अब हम समझते हैं पार्टिसिपल को। देखिए पार्टिसिपल क्या होता है, तो सबसे पहले ये वर्ब का वो रूप होता है जिसमें वर्ब के साथ साथ एडजेक्टिव के गुण पाए जाते हैं। यानी कि पार्टिसिपल यानी कोई एक ये ऐसा फॉर्म होता है जिसमें इसमें वर्ब का गुण तो होता ही होता है, इसके अलावा इसमें एडजेक्टिव का भी गुण होता है। याद रखिएगा पार्टिसिपल को इसीलिए दोस्तों वर्बल एडजेक्टिव भी कहा गया है। तो आपको याद रखना है कि पार्टिसिपल में वर्ब के तरह होता है, इसमें एडजेक्टिव का भी गुण होता है। ठीक है, इसमें वर्ब तो होता ही है, इसके बाद इसमें एडजेक्टिव का भी गुण होता है, इसलिए इसको वर्बल एडजेक्टिव भी कहा जाता है। देखिए आपको ना एग्जाम्पल भी हम धीरे धीरे करके देंगे। देखिए एक स्पेशल चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे जेरन के बारे में, ठीक है। अभी बेसिक पढ़ रहे थे इसलिए थोड़ा थोड़ा करके हमें समझना है। उसके बाद दोस्तों अनअटैच्ड और डैंगलिंग पार्टिसिपल किसको कहते हैं। देखिए नाम से स्पष्ट है, अनअटैच्ड। देखिए हमने अभी ऊपर पढ़ा कि पार्टिसिपल वाक्य में एडजेक्टिव का काम करता है, यानी ये विशेषता बताता है, ठीक है। अतः पार्टिसिपल के साथ नाउन या प्रोनाउन को संबंधित होना आवश्यक है, यानी कि जब कोई भी चीज़ अगर एडजेक्टिव का काम करेगा तो उसमें नाउन या प्रोनाउन अटैच्ड अगर ना हो तो उसका कोई मतलब ही नहीं निकलता है। यदि पार्टिसिपल के साथ नाउन या प्रोनाउन संबंधित नहीं है तो वह पार्टिसिपल अनअटैच्ड और डैंगलिंग पार्टिसिपल कहेंगे उसको। यानी किसको कहेंगे अनअटैच्ड पार्टिसिपल? वो पार्टिसिपल जिसमें दोस्तों नाउन या प्रोनाउन का कोई रिलेशन स्थापित नहीं होता है तो उस पार्टिसिपल को अनअटैच्ड या डैंगलिंग पार्टिसिपल कहते हैं। जैसे कि उदाहरण से समझते हैं दोस्तों, जैसे हम बोलते हैं being a cold morning I didn't go to office, ठीक है, being a rainy day the school remain closed. ये दो उदाहरण में आपने देखा कि पार्टिसिपल बीइंग अनअटैच्ड पार्टिसिपल है, यहाँ बीइंग के साथ नाउन या प्रोनाउन लगाना आवश्यक है, अतः इन वाक्यों में को निम्न प्रकार लिखा जाता है, ठीक है। जब इस, इसको आप देखिएगा ना तो यहाँ पर ग्रामेटिकली ये अच्छा सेंटेंस नहीं है, इसे रॉन्ग कहा जा सकता है, क्योंकि दोस्तों ये जो है बीइंग क्या है, यहाँ पर दोस्तों बीइंग जो है अनअटैच्ड पार्टिसिपल है। यहाँ बीइंग के साथ नाउन या प्रोनाउन लगाना आवश्यक आता है, इन्हें वाक्य में ऐसे लिखा जाना चाहिए। जैसे देखो हम ऐसे लिखते हैं it being a cold morning I didn't go office, या the morning being cold I didn't go office.
It being a rainy day the school remain closed, या the day being rainy day the school remain closed. देखिए आपको घबराने की जरूरत नहीं, अनअटैच्ड या डेंगलिंग पार्टिसिपल को समझने में ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। एक बार मैं फिर से आपको रिपीट कर दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों, सिंपल साधारण शब्द में मैं आपको कहूँगा कि ये अनअटैच्ड या डेंगलिंग जो पार्टिसिपल होता है दोस्तों, आपको पहले मैंने इससे पहले बताया कि पार्टिसिपल जो सेंटेंस में एडजेक्टिव का काम करता है, आप ये पहले ध्यान से समझिएगा, पार्टिसिपल सेंटेंस में एडजेक्टिव का काम करता है। तो इसका ये मतलब हुआ कि साधारण स्पष्ट रूप में कि इसके साथ नॉन या प्रोनाउन का रिलेशन होना चाहिए अगर ये एडजेक्टिव का काम करता है, क्योंकि जब कभी हम एडजेक्टिव के बारे में सोचते हैं तो नॉन या प्रोनाउन के बारे में नहीं सोचे तो अच्छी बात नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों क्या होगा कि अगर पार्टिसिपल में नाउन या प्रोनाउन का कोई रिलेशन नहीं बैठ रहा है तो उसको हम अनअटैच्ड या डेंगलिंग पार्टिसिपल कह सकते हैं। जैसे बीइंग यहाँ पर अनअटैच्ड पार्टिसिपल होगा। लेकिन दोस्तों ऐसे तो सेंटेंस में लिख नहीं सकते, हमें इसमें हर हाल में नाउन या प्रोनाउन को ऐड करना होगा सेंटेंस को सही बनाने के, इसलिए हम क्या कर सकते हैं, ऐसे करके सेंटेंस लिख सकते हैं, it being a cold morning I didn't go office, the morning being cold I didn't go office, दोनों तरह से लिखा जा सकता है। ठीक है, अगला है इन्वर्जन। इन्वर्जन में देखिए, इन्वर्जन मतलब हुआ अफर्मेटिव वाक्यों का स्ट्रक्चर। सामान्यतः क्या होता है, जो अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसका स्ट्रक्चर हम क्या लिखते हैं, उसमें लिखते हैं एक subject plus verb plus object, यानी कि उसमें एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है और एक क्या होता है दोस्तों, ऑब्जेक्ट होता है। नॉर्मल जो अफर्मेटिव सेंटेंस हम लिखते हैं, जैसे हम बोलते हैं आई गो टू ऑफिस, है ना, तो इसमें एक सब्जेक्ट आया, एक वर्ब आया और एक ऑब्जेक्ट आया, राइट। लेकिन इन्वर्जन में क्या होता है ये समझते हैं, वर्ब का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद किया जाता है। इसमें क्या जाता है, वर्ब का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद किया जाता है। ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर इसमें होता है, वर्ब प्लस सब्जेक्ट। अभी बेसिक कवर करा रहे तो आपको ध्यान से समझना होगा। इंट्रोगेटिव वाक्यों में आ, के अतिरिक्त बहुत से Adverbs एवं एडवर्बियल एक्सप्रेशन का प्रयोग जब क्लॉज के प्रारंभ में होता है तो वर्ब सब्जेक्ट से पहले ही आता है। कई बार जब हम लोग एडवर्बियल फ्रेज का यूज कर रहे हैं या एडवर्बियल एक्सप्रेशन का यूज कर रहे हैं तो क्लॉज वहाँ पर क्या होता है, स्टार्ट हो जाता है। जब क्लॉज स्टार्ट होता है तो वर्ब पहले आ जाता है, सब्जेक्ट बाद में आता है। ठीक है, समझ में आया, तो उसे इन्वर्जन कहा जाता है। अच्छा, इन्वर्जन हमने एक चैप्टर है पढ़ाया भी है, इन्वर्जन बेसिकली आपको पढ़ना है, आप घबराइए नहीं, ठीक है। इन्वर्जन हम आपको पढ़ाएंगे, इन्वर्जन एक चैप्टर है, बस आप ये समझिए इन्वर्जन में कि वर्ब जो है दोस्तों सब्जेक्ट से पहले आ जाता है इन्वर्जन में, है ना। ये बात आपको ध्यान में दोस्तों रखने होंगे। ये चीज़ क्लियर है दोस्तों, क्लियर है बात। तो अब यहाँ पर एक लाइन कहा जा रहा है, उसको समझते हैं। कह रहा है certain adverbs and adverb phrases most with a restrictive और negative sense can for emphasize be placed in a sentence और clause are the followed by the inverted interrogative form of verb. कह रहा हाँ, इन्वर्टेड फॉर्म में निगेशन जब भी आता है तो वो यूज किया जाता है। आपको सीधा भाषा में समझना है, वर्ब प्लस सब्जेक्ट जब भी इस्तेमाल हो तो उसमें इन्वर्जन हो जाता है। इन्वर्जन का मतलब using the verb before subject, सीधा भाषा में समझिए इन्वर्जन का मतलब using the verb before the subject, है ना। आपको घबराने की जरूरत नहीं, हम लोग इन्वर्जन चैप्टर अलग से दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे। अच्छा, अब अगला है सिनोनिम।
दोस्तों सिनोनिम का मतलब क्या होता है? It is a word or expression which means the same as another word or expression, यानी कि कोई दूसरा वर्ड दिया है या एक्सप्रेशन दिया उसके सेम मीनिंग में जो वर्ड हो जाए उसे Synonyms कहते हैं। बहुत टीचर लोग इसको साइनोनिम्स कहते हैं। दोस्तों ये साइनोनिम्स नहीं है, ये Synonyms है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे मैं बोलता हूँ इंडस्ट्रियस, इंडस्ट्रियस है ना, इंडस्ट्रियस का मतलब दोस्तों क्या होता है? हार्ड वर्किंग। तो ये हार्ड वर्किंग और इंडस्ट्रियस एक दूसरे का क्या है दोस्तों? Synonyms है, यानी मिलते जुलते शब्द, यानी समानार्थी शब्द, ठीक है, समान अर्थ वाले रखने वाले शब्द, ठीक है। उसके बाद है एंटोनिम। एंटोनिम का मतलब हुआ कि उल्टा, अपोजिट, है ना। एंटोनिम का मतलब हुआ उल्टा, जैसे डे का उल्टा नाइट, ठीक है, विपरीतार्थक शब्द, है ना। जैसे हम बोलते हैं हम आज बहुत अच्छा है तो हम आज बहुत बुरे हैं या बहुत खराब है आज, ठीक है, क्लियर दोस्तों। तो Synonyms और antonyms समझ में आ गया। उसके बाद heteronym. ये heteronym क्या होता है पहले समझते हैं। It is a word that has the same spelling as another word but with a different pronunciation and meaning. These words are sometimes called homographs, ठीक है। हेट्रोनिम्स किसको कहा जाता है दोस्तों? ये एक ऐसा शब्द होता है जिसका स्पेलिंग सेम होता है दूसरे शब्द के जैसा, but with a different pronunciation and meaning, लेकिन उसका प्रोनाउंसिएशन और मीनिंग अलग अलग होता है, ठीक है। इस तरह के वर्ड को हम होमोग्राफ्स भी कहते हैं दोस्तों, समझ में आया। और heteronym वर्ड हम लोग अलग से पढ़ेंगे, जिसका हम आपको बताएंगे भी। अब autogram, a self referencing sentence is a sentence that describe itself, यानी ऑटोग्राम, ऑटो माने हुआ सेल्फ और ग्राम का माने यानी ऑटोग्राम का सीधा मतलब वो खुद को जो डिस्क्राइब करता है। जैसे दोस्तों this, for example this sentence has five words, an autogram is a self referring sentence that describes its letter content. यानी ऑटोग्राम क्या होता है? सिर्फ सीधा सीधा एक ऐसा सेंटेंस होता है जो कि खुद को ही डिस्क्राइब करता है, खुद को ही वर्णन करता है, ठीक है। अच्छा, आप इस आपके दिमाग में एक समझ प्रश्न आता होगा कि सर कि आप क्यों ना एक एक एग्जाम्पल देते हैं। दोस्तों इस किताब में जितना लिखा हुआ है हमें पहले उतना कवर करना चाहिए। दोस्तों ये ऑटोग्राम, heteronym, Synonyms, antonyms, इन सारों के बारे में हमें एक अलग चैप्टर पढ़ना है। अभी हम बेसिक समझ रहे हैं कि Synonyms क्या होता है, तो मैंने आपको बताया समान अर्थ रखने वाले शब्द। Antonyms आपको मैंने बताया कि विपरीत अर्थक शब्द। heteronym मैंने आपको ये बताया कि भाई साहब जो है वो शब्द जिसका क्या हो, सेम स्पेलिंग हो दूसरे शब्द जैसे, लेकिन प्रोनाउंसिएशन अलग हो, मीनिंग अलग हो। ऑटोग्राम मैंने बताया कि खुद को ही जो एक्सप्लेन करता है, डिस्क्राइब खुद को जो करता है उसे ऑटोग्राम कहा जाता है, है ना। ये स्पष्ट हो रहा है आपके पास, ऐसा नहीं है कि ये ऊपर से जा रहा है, ठीक है। अब अगला है दोस्तों कंट्रोनिम। कंट्रोनिम जो है दोस्तों, ये वर्ड कंट्रोनिम जो है इसको ऑल्सो द सिनोनिम एंटोगोनी, एंटोगोनाइम। अच्छा ये होता क्या है, ये होता क्या है दोस्तों, ठीक है। देखिए is used to refer the word that by some freak of language evolution, माने कुछ लैंग्वेज एवोल्यूशन के बाद ये आया है, ठीक है। आर देयर ओन antonyms, क्या होता है, ये खुद का antonyms होता है, ठीक है। बोथ कंट्रोनिम एंड एंटोगोनिम या antonym are relatively recent neologism, there is a no alternative term that is more established in the English language. देखिए देखिए क्या होता है कि ये कंट्रोनिम जो होता है, इसको एक बार फिर पढ़ते हैं, द वर्ड कंट्रोनिम यानी also known as synonym antonym, यानी कि सिनोनिम का दुश्मन एंटागोनिम, ये रेफर किया जाता है शब्द के लिए जो कि कोई एक फ्रीक लैंग्वेज में एवोल्यूशन हुआ खुद के antonyms का, ठीक है, फास्ट, क्विक, ठीक है, और अनमूविंग। देख रहे खुद का क्या हो रहा है, ये antonyms तैयार करा, फिक्स, रिस्टोर और कैस्ट्रेट। ये क्लियर है दोस्तों, कंट्रोनिम आपको क्लियर हो गया। देखिए जो आपको नहीं क्लियर हो रहा है, है ना, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जब हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करेंगे तो उसमें उसको और क्लियर करके आपको बताएंगे। अगला मैलपोरिज्म, ठीक है, या मैलापोरिज्म। दोस्तों ये क्या होता है समझिए तो ध्यान से। It is the use of an incorrect word in place of similarity sounding correct word. यानी क्या करते हैं कि हम जो सिमिलर साउंडिंग करेक्ट वर्ड होते हैं उसके जगह गलत शब्द का हमने यूज कर देना, इनकरेक्ट वर्ड का इस्तेमाल हम कर देते हैं, ठीक है। जैसे parents try to install these virtues in their children, he became affluent in French, Italian, Latin. देखिए अब यहाँ पर इंस्टॉल के जगह हम कुछ दूसरा शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इंस्टॉल ऐसे क्या होता है, हम लोग मतलब क्या करते हैं, वो जो शब्द है उस ये इंस्टॉल के जगह पर हम और कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि स्थापित करना या उनके माइंड में उस चीज़ को लाना, लेकिन हमने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया, मीनिंग सिमिलर रख रहा है, लेकिन दोस्तों ये वर्ड अलग है, इसी को कहा जाता है मैलापोरिज्म। एफ्लुएंट, एफ्लुएंट के जगह पर हम फ्रैंक भी बोल सकते हैं, he became frank in French, Italian, Latin. यहाँ पर एफ्लुएंट जो है सिमिलर मीनिंग रख रहा है, इसके बाद से यूज कर रहे हैं, ठीक है, सिमिलर साउंडिंग करेक्ट वर्ड, समझ में आ रहा है कि सिमिलर साउंडिंग करेक्ट वर्ड जो है, है ना। जैसे दोस्तों अब है Palindrome, ठीक है। Palindrome क्या होता है दोस्तों, it is a word और sentence that reads the same forward as it does backward, ठीक है। यानी कि ये पीछे से जो पढ़ने में लगता है सेम टू सेम आगे से भी पढ़ने में लगता है। जैसे आ, आप ये पढ़िए, है ना, इधर से भी पढ़िएगा, इधर से भी वही होगा और इधर से भी वही होगा, ठीक है। यानी कि जैसे हम लिखते हैं एक शब्द मासूमा, ये नहीं होगा, दूसरा कोई एक शब्द लिखते हैं जो पीछे से भी पढ़ने में सेम हो, जैसे ये शब्द था, पीछे से भी पढ़िएगा सेम वही उच्चारण होगा, आगे से भी पढ़िएगा सेम वही उच्चारण होगा, उसी को Palindrome कहते हैं। अब है पेलिनग्राम, ठीक है। देखिए दोस्तों पेलिनग्राम क्या होता है ये समझते हैं। कह रहा है कि it is a sentence, it is a sentence in which the letters, syllables और words read the same backward as they do forward. यानी जैसे बैकवर्ड से पढ़ते हैं सेंटेंस को, ये ये सेंटेंस के लिए है और, और जो वो पीछे वाला था, ठीक है, ये वाला आपका Palindrome ये वर्ड के लिए, यानी कि सेंटेंस पीछे से भी पढ़िएगा वही आपको साउंड सुनाई देगा, आगे से भी पढ़िएगा वही साउंड सुनाई देगा। जैसे ही वाज वाज ही, वा, ही वाज वाज ही, है ना, ये वर्ड क्या है, पेलिनग्राम है। ओके, समझ में आया कि I did did I, I did did I, I did did I, ठीक है, क्लियर दोस्तों।
क्लियर है बात? चलो अब पेनग्राम समझते हैं। देखिए कह रहा है कि it is a sentence that contains all letters of alphabet. Less frequently such sentence are called whole alpha या होल अल्फाबेटिक या होल अल्फाबेटिक, होल आप कह सकते हैं, whole alphabetic sentence. The quick brown fox jumps over a little lazy dog. ठीक है, देखिए कह रहा है कि, कि ये पेनग्राम क्या होता है, आप किसी से भी पूछिए तो कहे, आप कहिएगा कि एक सेंटेंस होता है जिसमें अल्फ़ाबेट का सारा अक्षर इसमें आ जाता है, यानी 26 का 26 अक्षर आएगा। The quick brown fox jumps over little lazy dog, ये सेंटेंस आप याद रखिएगा। The quick brown fox jumps over little lazy dog, ये दोस्तों पेनग्राम होगा, एक ही अल्फ़ाबेट में आपका सारा अक्षर आ जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इस बात को। ठीक है, इसमें 26 लेटर आ जाते हैं इंग्लिश में, जो जितने भी अल्फ़ाबेट में लेटर्स हैं सारे के सारे सेंटेंस में आ जाते हैं, जिसे पेनग्राम कहा जाता है। अब इपिनेम जो है ये क्या होता है दोस्तों, आप समझते हैं, ये समझते हैं हम लोग। ठीक है, देखिए कह रहा है कि it is something और सम समवन और something whose name is और is thought to be source of something's name, यानी कि इपिनेम माने कि कोई ऐसा व्यक्ति है या वस्तु है जिसका नाम ऐसा माना जाता है किसी शहर से, किसी देश से या किसी एरा या किसी प्रोडक्ट से आया है। जैसे जेरोक्स, जेरोक्स एक ब्रांड है फोटोकॉपी मशीन का। The word too has been since adopted to refer any brand of photocopy machine, moreover also employed as a verb to describe the act of photocopying. देखिए जीरोक्स क्या है, जीरोक्स कहते हैं, जीरोक्स करा के आ रहे हैं, ये एक ब्रांड ऑफ फोटोकॉपी मशीन है, जीरोक्स एक ब्रांड है, लेकिन इसी ब्रांड को हमने वर्ब बना के कह सकते हैं आई जीरोक्स्ड द कॉपी, ओके, या आई जीरोक्स्ड, यानी कि मैंने इसका कॉपी किया है। क्लियर है बात, इसको वर्ब के तरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अब है एडजंक्ट। दोस्तों एडजंक्ट जो होता है ये वर्ड होता है या ग्रुप ऑफ वर्ड होता है जो कि इंडिकेट करता है कुछ सर्कमस्टांसेस को या कोई एक्शन या इवेंट सिचुएशन। ठीक है, an adjunct is usually a prepositional phrase और एन एडवर्बियल ग्रुप। एडजंक्ट क्या होता है, प्रीपोजिशनल फ्रेज होता है या एडवर्बियल ग्रुप होता है। अब है कंट्रैक्शन। कंट्रैक्शन क्या होता है दोस्तों, देखिए मैं आपको केवल अभी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कंट्रैक्शन किसको कहते हैं, Synonyms किसको कहते हैं, antonyms किसको कहते हैं। आप किसी आदमी से पूछो ये कि भाई एक ऐसा सेंटेंस बताओ जिसमें अल्फाबेट का सारा लेटर आ जाता है, ठीक है, तो आप क्या बता पाएंगे? ठीक है, तो चलिए दोस्तों अगला है कंट्रैक्शन को समझते हैं। देखिए कंट्रैक्शन माने कि ये शॉर्ट क्या होता है किसी भी वर्ड को, जैसे it is should be used only a contraction form, ठीक है, या इट्स इसको बोलते हैं। कांट को कैन नॉट को कांट बोलते हैं, इसी को बोलते हैं कंट्रैक्शन, ठीक है। उसके बाद विल नॉट को वॉन्ट बोलते हैं, ये कंट्रैक्शन कहलाया। कंट्रैक्शन करने से हम स्पोकन इंग्लिश में उसको और बेटर हम बना देते हैं दोस्तों सेंटेंस को, है ना।
अब थोड़ा ही बाकी है, इसको भी कवर हम कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अब, अब डिग्री, डिग्री में आपको पता है तीन तरह का डिग्री होता है। एक होता है पॉजिटिव डिग्री, एडजेक्टिव का फॉर्म होता है जो कि एडजेक्टिव का जनरल फॉर्म होता है। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं good positive degree, comparative degree थोड़ा उससे हायर हो जाता है क्वालिटी देन पॉजिटिव से, जैसे बेटर बोल दिए कंपेरेटिव में, और सुपर माने सबसे जबरदस्त, हाईएस्ट डिग्री क्वालिटी का बेस्ट हो गया, good better best, strong stronger strongest, tall taller tallest, ठीक है, ये क्लियर है। Positive comparative superlative degree, adjective has तीन three forms, positive comparative superlative. अभी हम three examples we can see. A mood, what is mood, ठीक है, मूड क्या होता है? It is the mode और manner in which the action denoted by the verb is presented. यानी वर्ब अपने एक्शन को कैसे डिनोट कर रहा है, कैसे प्रेजेंट कर रहा है, उसी के वे को, उसी को तरीका को मूड कहा जाता है। और मूड बेसिकली तीन तरह का होता है। एक होता है indicative mood, indicative mood, imperative mode, और उसके बाद सबजंग, Subjunctive Mood, ठीक है, समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ पर जो है अब Indicative मोड क्या होता है समझते ये बात। देखिए, a verb which makes a statement और ask a question और express supposition which is assumed as a fact is in indicative mode. Indicate करना माने दिखाना, माने कि एक ऐसा वर्ब जो कि एक स्टेटमेंट बनाए, एक क्वेश्चन पूछे या सपोजिशन को एक्सप्रेस करे, किसी चीज फैक्ट को एज्यूम करे, उसको Indicative मोड कहा जाता है, ठीक है। जैसे he goes to college daily, एक स्टेटमेंट है। शी राइट्स लेजिबली, ये स्टेटमेंट है। आर यू फाइन, ये क्वेश्चन है, तो यानी जिसमें स्टेटमेंट, क्वेश्चन और सपोजिशन, सपोजिशन मैंने कुछ चीज़ मानना, जैसे अगर बारिश होता है तो हम पिकनिक के लिए जाएंगे, ठीक है। ओके दोस्तों, इंपेरेटिव मोड मतलब क्या हुआ? एक ऐसा वर्बल एक्सप्रेशन जिसमें कोई कमांड, एग्जॉर्शन, एंट्रेटिटी, प्रेयर हो, उसको इंपेरेटिव मोड भी कहते हैं, ठीक है। जैसे open the door, command, wait here, take care of your health, यहाँ पर किसी को बता रहे एंट्रेटी प्लीज हेल्प मी, ठीक है, तो जिसमें ये तीन चीज दिखाई दे। उसके बाद दोस्तों है Subjunctive Mood, ठीक है, समझते हैं इस बात, Subjunctive Mood ये क्या होता है? देखिए दोस्तों, ये जो Subjunctive Mood होता है इसमें दो तरह का बेसिक होता है, एक प्रेजेंट सब्जंक्टिव और एक होता है पास्ट सब्जंक्टिव। जहां पर एक ऐसे sentence जिसमें विश या होप को हम वर्ब से एक्सप्रेस करते हैं उसको प्रेजेंट Subjunctive Mood कहते हैं। जैसे God bless you, may God grant you success. If the verb expresses desire, intention, resolution, it is in, it is in subjunctive mood, ठीक है। We recommended that the monthly rent be increased two thousand rupees, ठीक है, क्लियर बात। यानी कि जिसमें विश और होप एक्सप्रेस किया जाए वर्ब के द्वारा उसे प्रेजेंट Subjunctive Mood कहते हैं, ठीक है। पास्ट Subjunctive Mood किसको कहते हैं? जिसमें पास्ट सब्जंक्टिव यूज किया जाएगा वर्ब के बाद अनरियल सिचुएशन का दिखाने के लिए। If I were a bird I would have flight to you, ठीक है। इस तरह के एग्जाम्पल को पास्ट Subjunctive Mood कहते हैं। क्लियर दोस्तों, आपने जो अभी पढ़ा है सारा मैंने आपको बताया क्या आपका इन्वर्जन क्या होता है, अनअटैच्ड और डैंगलिंग पार्टिसिपल क्या होता है, पार्टिसिपल क्या होता है, और इससे पहले हमने dynamic verb, indicative verb, transitive verb, इस सब को हमने देखा। ये एक आपके लिए इंपॉर्टेंट सेशन हो सकता है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ इस सेशन को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। दोस्तों नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम लोग नरेशंस को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें आपको बेसिक चीज़ें क्लियर हो जाएगा। Thank you very much for watching this video. Thank you.